तो वाइस कैसे हैं आप सभी, अभी मैं इधर जैकेट वाइकेट पैन के बैठा हुआ हूँ, क्यूंकि देखिए ठंड का मौसम बढ़ गया है, दिसंबर में आ गए हैं, हम लोग अभी क्रिस्मस भी आने वाला है, तो अभी क्रिस्मस पे आप गिफ्ट क्या दीजिएगा किस क्रिस्मस के लिए जो सबसे बेस्ट गिफ्ट है, जो आप अपने आपको, या किसी बच्चे को, या किसी बजुर्ग को, किसी को भी दे सकते हैं, या सबसे बेस्ट है, मतलब आप समझ रहें न, आल राउंडर, यह राशीं की तरह, एकदा मस्ट, वो है प्राडक्ट हमारे यह है हमारा प्राडक्ट, आपको मैं बोल रहा था न, हंडी में किसी बच्चे को गिफ्ट देना हो, क्रिस्मस का, या किसी की नई नई शादी हुई हो, या किसी अंकल को गिफ्ट देना, यह देखिए, नई शादी वालों के लिए जस्ट मैरेड या बेस्ट कपल अंदर बॉटल जो है, एकदा मस्ट है, और इसके साथ साथ हमारे पास, आप समझ रहे हैं न, छानने की मशीन है, इसको क्या बोलते हैं, छननी, समझ रहे हैं, हमें है, 304 स्टील का बना हुगा है, यह मतलब स्टेनलस स्टील है, सही क्वालिटी है, और यह है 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 एपी टे वाटल, यह है, और टेंपरेचर स्याद है, थोड़ा इसको मैं आटा दू, यह राब बाटल, और यह राब बाटल, यह है मिल्टन का थरमस, और यह है हमारे पास चिल्ड वाटर, इसमें लिटरली आइस जमा हुआ है, मैंने इसको फ्रीजर में रख दिया था, और इसमें लिटरली आइस जम हुआ है आइस देख सकते हैं हम और यह हमारे पास मिल्टन का थर्मस ठंडी बहुत है तो वैसे ठंडा हो जाता है ना इन दोनों से हम टेस्ट करेंगे इसकी क्रेडिबिलिटी अभी हम गरम पानी डालते हैं लेख रहें आपको हो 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 पानी डाल दिया है हमने और इसकी बैटरी लाइफ जो है वह बैटरी लाइफ यह ये करते हैं कि आपको चार्ज करने की ज़रूरत ही नहीं है यह इसका बैटरी लाइफ बहुत ज्यादा है अब बंद हो जा भाई अब भी दिखाए यह देख रहा आपको हैपी टेक्टिप्स का अभी वो था हॉट वाटर बाटल का और आपने वो जो छोटा सा वीडियो देखा आम एक्चुली इसका क्या है यह बहुत कम समय के लिए आपको टेंपरिचर दिखाता है यह देखे ठंडी के दिनों में भी इनिशेशन हो गया मतलब जीरो डिग्री से टेंपरिचर इसका नीचे था और यह जो यह है इसका फीचर सबसे बेस्ट है आप इसमें अपना चाय अपना छान सकते हैं आपको किसी और चीज की ज़रुरत नहीं है तो गाइज यह था हमारा ठंडा पानी अब हम ठंडे पानी का टेंपरिचर एक बार टेस्ट करेंगे कि ठंडे पानी का टेंपरिचर यह कितना बता रहा है अभी तक हमारे पास पुराना टेंपरिचर आ रहा है 34 डिग्री सेल्सेस तो इसको थोड़ा सा टाइम लगेगा व तो गाई अगर आप इस वीडियो का अभी तक एंजॉय कर रहे हैं तो प्लीज लाइक करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब करें जरूर नई वीडियो का इंतुजार करें और ठंडी में, रजाई में दूब के रहें तब तक के लिए बाई